गर्मियों में हमारे गार्डन में जो सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग करते हैं वो प्लांट होते हैं हमारे moss rose और Purslane के प्लांट। लेकिन अभी आपके भी जो moss rose और Purslane है उनकी हालत कुछ इसी तरह की हो गई होगी। तो आज हम हमारे इन्हीं प्लांट्स को वापस से फ्लावरिंग देने के लिए रेडी करेंगे। वैसे तो आप इनके ऊपर कुछ काम नहीं करेंगे तो भी ये फ्लावरिंग करेंगे, लेकिन कुछ काम अगर आप इनके ऊपर अभी कर लेते हैं तो जो फ्लावरिंग होती है वो इनके ऊपर बहुत ही अच्छी होती है। तो ये देखिए, पहले तो जो भी इस तरह से कोई घास वगैरह आपके प्लांट्स में उग गई है तो आप उन्हें हटा दीजिए। अगर आप अभी इन्हें इसी तरह से छोड़ देते हैं तो इन पे फ्लावरिंग तो होती है, लेकिन जो फ्लावरिंग होगी वो कभी दो चार फूल आ गए, कभी पाँच छः फूल आ गए, बस इसी तरह से आपके प्लांट के ऊपर फ्लावरिंग होगी। लेकिन अभी जो मैं आपको दो चार काम बता रही हूँ ये आप कर लेंगे और जो fertilizer मैं बता रही हूँ वो दे देंगे तो जो फ्लावरिंग होगी वो ढेर सारी इसके ऊपर फ्लावरिंग होगी और जो फूलों का कलर और फूलों के साइज़ होते हैं वो भी बहुत ही अच्छे आते हैं। तो सबसे पहले तो आप जो भी इस तरह से आपके प्लांट के ऊपर ब्रांचेस लंबी लंबी हो चुकी है उन्हें काट दें, या फिर कहें तो आप एक बार अपने प्लांट की अच्छे से हार्ड प्रूनिंग कर दें। कोई ग्रोथ हो भी रही है तो घबराइए मत, एक बार अभी उसको कट कर दीजिए, क्योंकि ये जो प्लांट है वो बहुत ही जल्दी बढ़ते हैं और जो आज हम fertilizer देने वाले हैं उसके बाद तो इनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से होगी। तो एक बार अपने प्लांट को इस तरह से हार्ड प्रून कर दीजिए। देखिए, ये मैं जो भी ब्रांचेस है उनको इस तरह से कट करती जा रही हूँ और ये जो भी ब्रांचेस हम कट कर रहे हैं इनसे भी आप बहुत सारी कटिंग्स लगाकर अलग-अलग ढेर सारे नए-नए प्लांट इसके बना सकते हैं, क्योंकि अभी जो सीज़न है वो इनकी ग्रोथ का सीज़न आ चुका है। तो आप इनकी अगर अभी इस समय कटिंग्स लगाते हैं तो उनका रिज़ल्ट भी आपको बहुत ही अच्छा मिलता है और उनकी जो कटिंग्स है वो बहुत ही आसानी से लग जाती है। इसके लिए आपको किसी भी तरह की स्पेशल मिट्टी की ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरह के रूटिंग हार्मोन की ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी तरह की मिट्टी में, किसी भी छोटे से छोटे पॉट में भी अगर इसकी कटिंग्स लगा देते हैं तो इसकी जो कटिंग्स है वो थोड़े ही दिनों में अच्छे से चलने लग जाती है। और इन प्लांट्स को देने के लिए आज मैं आपसे केमिकल और ऑर्गेनिक दोनों तरह के ही fertilizer शेयर करूँगी। आपके पास जो भी अवेलेबल हो या आप जो भी अपने प्लांट को देना चाहें वो आप दे सकते हैं। चाहे तो केमिकल भी दे सकते हैं और चाहे तो घर में बने हुए fertilizer भी आप दे सकते हैं। दोनों का ही रिज़ल्ट इनके ऊपर बहुत ही अच्छा आता है। बस जो केमिकल का रिज़ल्ट होता है वो थोड़ा सा जल्दी नज़र आता है और जो ऑर्गेनिक हो, चीज़ें होती है उनका रिज़ल्ट थोड़ा सा धीरे आता है।
तो जब तक मैं अपने प्लांट्स की इस तरह से प्रूनिंग कर रही हूँ, तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी सभी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। अच्छे से प्रूनिंग करने के बाद अब हम अपने प्लांट्स की गुड़ाई करेंगे। गुड़ाई करने के लिए आप या तो इस तरह से किसी भी कैंची का यूज़ कर लीजिए और या फिर चम्मच का जो पिछला भाग होता है उससे भी आप इस तरह से गुड़ाई कर सकते हैं, क्योंकि खुरपी की मदद से तो हम इनकी गुड़ाई कर नहीं पाएंगे। तो आप इस तरह से कोई भी या तो कोई पेचकस वगैरह ले लीजिए, उनसे हल्के हल्के हाथ से इस तरह से गुड़ाई कर दीजिए। क्योंकि इतने दिनों तो हमारा जो ये प्लांट था वो डोरमेंसी में था, तो हम इसको न तो किसी भी तरह का कोई fertilizer भी नहीं दे रहे थे और कोई इसकी देखभाल भी नहीं कर रहे थे। तो इसकी मिट्टी इस तरह से कॉम्पैक्ट हो गई है या फिर बंध गई है तो ये थोड़ी सी लूज़ हो जाए ताकि जो हमारी जड़ें हैं उनको आसानी से हवा पानी सब मिल सके। तो इस तरह से गुड़ाई करना बहुत ही ज़रूरी है। तो देखिए मैंने अपने जो सारे प्लांट्स थे उनके अच्छे से गुड़ाई कर ली है और गुड़ाई करने के बाद अब बारी आती है अपने प्लांट को फर्टिलाइज़ करने की। तो fertilizer देने के लिए सबसे पहले मैं ये कंपोस्ट ले रही हूँ। आपके पास जो भी कंपोस्ट हो, चाहे तो काउडंग कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट या फिर अगर आप किचन वेस्ट से कंपोस्ट बनाते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं। मैं ये वर्मी कंपोस्ट यूज़ कर रही हूँ और सभी पॉट में मैं करीबन एक एक मुट्ठी ये जो वर्मी कंपोस्ट है वो डाल रही हूँ। अगर आपका पॉट छोटा है तो आप कंपोस्ट थोड़ी कम कर दीजिए और अगर आपका पॉट थोड़ा बड़ा है तो उसमें कंपोस्ट की जो मात्रा है वो आप थोड़ी बढ़ा दीजिए। और कंपोस्ट ऐड करने के बाद अब हम जो अपने प्लांट्स को fertilizer देने वाले हैं वो है ये डीएपी। डीएपी के कारण भी आपके जो प्लांट की ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छी होगी और उनके ऊपर जो फ्लावरिंग है वो भी अच्छी होगी और उनके जड़ों का जो विकास है वो भी तेज़ी से होगा। तो आप चार से पाँच दाने डीएपी के लेकर अपने सभी पॉट में इस तरह से साइड साइड में किनारे किनारे पर डाल दीजिए। ये देखिए कुछ इस तरह से साइड साइड में मिट्टी के अंदर ये जो डीएपी के दाने हैं उन्हें डाल दीजिए। और डीएपी के डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये एक एक चम्मच राख, क्योंकि इतने दिनों क्या था हमारा जो प्लांट था वो डोरमेंसी में था, जो इनकी मिट्टी थी वो बिल्कुल बंद गई थी। तो बहुत बार क्या होता है कि इसकी वजह से आपकी मिट्टी के अंदर फंगस आ जाता है। तो इस तरह से जब हम अपने प्लांट की मिट्टी में राख ऐड करेंगे तो इससे आपके प्लांट की मिट्टी में जो भी फंगस या फिर कोई भी इंसेक्ट होगा तो वो ख़त्म हो जाएगा। अगर आपके पास राख नहीं है तो आप इसकी जगह हल्दी पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं।
इसके बाद मैं ले रही हूँ ये एक लीटर पानी और इस एक लीटर पानी में मैं ऐड कर रही हूँ ये वन टीस्पून पोटाश। पोटाश एक बहुत ही अच्छा केमिकल fertilizer है जो कि किसी भी फ्लावरिंग प्लांट में फ्लावरिंग को बूस्ट करता है। लेकिन ये एक केमिकल fertilizer है। अगर आप एक केमिकल fertilizer यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो इसकी जगह आप एक ऑर्गेनिक और घर में बनने वाला एक बहुत ही अच्छा fertilizer भी यूज़ कर सकते हैं। वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बताती हूँ। ये देखिए, ये मैंने ये जो एक चम्मच पोटाश था वो इस तरह से पानी में डाल के इसको बहुत अच्छे से मिक्स करा है। आप चाहें तो डायरेक्ट भी पोटाश को अपने प्लांट के अंदर डाल सकते हैं। आप एक चौथाई चम्मच पोटाश अपने सभी पॉट के अंदर डाल सकते हैं और चाहें तो इस तरह से पानी के अंदर घोलकर और फिर अपने प्लांट्स के ऊपर इसको दे सकते हैं। वैसे भी किसी भी fertilizer को अगर लिक्विड फॉर्म में दिया जाए तो उसका असर हमारे जो प्लांट्स है उसके ऊपर जल्दी होता है। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा सा अपने सभी प्लांट्स के अंदर ये जो पोटाश वाला पानी है उसे डाल देना है। और अगर आपके पास डीएपी या पोटाश नहीं है और अगर आप केमिकल का यूज़ अपने प्लांट के ऊपर नहीं करना चाहते हैं तो आप इस तरह से जो एलोवेरा होते हैं उनकी पत्तियों को इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े में काट लीजिए और इन्हें पानी में डालकर कम से कम दो से तीन दिन के लिए छोड़ दीजिए। तो रेडी है आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सा fertilizer जो कि आपके प्लांट की ग्रोथ को बूस्ट करता है, उसमें फ्लावरिंग को बढ़ाता है, पौधों की पत्तियों में चमक लाता है। आपके पौधों में अगर किसी भी तरह का कोई फंगस है तो उसे भी ये ख़त्म कर देता है। तो ये fertilizer भी आप थोड़ा-थोड़ा सा अपने सभी तरह के प्लांट्स में दे सकते हैं। केमिकल fertilizer का यूज़ करते समय तो हमें उसकी मात्रा का ध्यान रखना होता है कि न तो हमें ज़्यादा देना होता है और ना ही कम देना होता है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा दे देते हैं तो वो भी हमारे प्लांट को नुकसान ही करता है और अगर कम देते हैं तो उसका वो रिज़ल्ट नहीं मिलता जो हम चाह रहे होते हैं। लेकिन जो ऑर्गेनिक fertilizer होते हैं उनके साथ ऐसा नहीं होता है। आप अगर इसे ज़्यादा भी अपने प्लांट को दे देंगे तो उससे आपके प्लांट को किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। तो अब हमने अपने प्लांट्स की अच्छे से प्रूनिंग भी कर दी है, इसकी अच्छे से गुड़ाई भी कर दी है और बहुत ही अच्छे से इसको फर्टिलाइज़ भी कर दिया है। तो इसके बाद हमें अपने प्लांट्स को फुल सनलाइट में ही रखना है ताकि ये बहुत ही अच्छे से ग्रोथ कर सके और बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग भी कर सके। तो कैसे लगी आज की वीडियो आपको? अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।